Hello friends, welcome to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए ये वाली खूबसूरत सी डिज़ाइन, ये डिज़ाइन जेंट्स स्वेटर, बच्चों के स्वेटर, लेडीज़ कार्डिगन, jacket, shrug सब में बहुत प्यारी लगती है। टोपी में डालिए, मोजे में डालिए तो और बहुत जल्दी बन जाती है। बहुत ही आसान तरीके से इसे बना लिया जाता है और बिल्कुल भी कठिन नहीं है ये। इसे बनाने के लिए हमें आठ सिलाइयों की बुनाई करती है, करनी पड़ती है। आठ सिलाइयों की बुनाई होती है, छः सिलाइयों, छः फंदे का मल्टीपल चाहिए होता है। तो इसको बनाने के लिए छः फंदे का मल्टीपल प्लस टू फंदे लेने हैं। तो मैंने यहाँ पे फंदे ले लिए हैं। अब देखिए यहाँ पे पहली सिलाई से मैं आपको स्टार्ट करके बताती हूँ। देखिए पहला फंदा तो हम स्किप करेंगे, ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा। अब यहाँ से जो है हमारा रिपीट पैटर्न स्टार्ट होता है। अब देखिए यहाँ पे चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार, ठीक है, चार, फिर उन आगे दो पीछे, एक, दो उल्टा, दो, फिर उन पीछे चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार, ठीक है, चार सीधे, ऊन आगे दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, ठीक है। तो यही पैटर्न आपको लास्ट तक रिपीट करना है, चार सीधे दो उल्टे, चार सीधे दो उल्टे। ये देखिए फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। सेकेंड रो में दो फंदे सीधे, ये दो उल्टे हैं। देखिए राइट साइड से जो उल्टा है उसे रॉन्ग साइड से सीधा बुनेंगे और जो राइट साइड से सीधा है उसे हम उल्टा बुनेंगे। तो ये दो फंदे उल्टे हैं तो दो फंदे सीधे बुनेंगे यहाँ पे। देखिए दो सीधे, ठीक है, फिर चार उल्टा, एक, दो, तीन, चार, चार उल्टा, फिर उन आगे दो फंदे सीधे, एक, दो, ठीक है। तो ऐसे ही लास्ट तक इसको बना लेंगे। अब देखिए अब यही दो सिलाई आपको एक बार और बनानी है, ठीक है, यानी कि तीसरी और चौथी सिलाई में पहला फंदा हम स्किप कर लेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर उन पीछे चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, उन आगे दो फंदे उल्टे, एक, दो, ठीक है। तो इसको इसी तरह से बना के कंप्लीट कर लेंगे। ये सिलाई भी ये ऐसे जाएगी और पीछे से, तो चार सिलाई हम बना लेते हैं, फिर दिखाती हूँ। ये देखिए ये चार सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो गई, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा क्योंकि अब जो चार सिलाइयाँ हैं उसमें हमारी डिज़ाइन है। एक फंदा स्किप किया, इसको हमने बुन लिया, उनको हमने पीछे किया। अब देखिए ये जो दो फंदे हैं ना, एक दो, इसके बीच में एक, यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन और ये चार, ये यहाँ पर चौथे पे, फोर्थ पे, इसको हम इसको निकालेंगे इस तरह से, ठीक है। फिर यहाँ पे चार फंदे बुन लेंगे, एक, दो, तीन और ये चार बुना। अब देखिए ये जहाँ हमने फंदा निकाला था ना, इसी में, इसमें फिर से हम एक और फंदा निकाल लेंगे, ठीक है। फिर उन आगे कर लेंगे दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर उन पीछे। अब देखिए यहाँ पे एक दो तीन और ये चार, चौथे में हम निकाल लेंगे, ठीक है। फिर अब चार फंदे बुनेंगे, एक दो तीन चार, ठीक है। फिर ये जो है इसमें हम फिर से इसको ये देखिए इस तरह से बना लिया। फिर उन आगे दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर उन पीछे एक दो तीन और ये चार यहाँ पर, ठीक है। फिर चार फंदे बुन लेंगे सीधे, एक दो तीन और ये चार, ठीक है। अभी जो बीच की जो जगह है इसमें फिर से एक और फंदा निकाल लेंगे। तो ऐसे ही आपको लास्ट तक इसको बना लेना है। अगर ये टाइट लगे थोड़ा सा सिलाई खींच के इसको हम लूज़ कर लेंगे, ठीक है। उन आगे दो फंदे उल्टे, तो इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए रो कंप्लीट हो गई है। अब नेक्स्ट रो में पहला फंदा हमें स्किप करना है, फिर इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे, ठीक है। इसको बुन लिया हमने। अब उन अपनी तरफ देखिए, अब यहाँ पे ये फंदा जो है देखिए हमने उठा रखा है, देखिए ये निकाला ना अलग से ये वाला फंदा, इसको इसके पीछे वाले फंदे के साथ लेके बुनेंगे। तो ये एक फंदा हो गया, ये दो और ये तीन, ठीक है। अब देखिए चौथे फंदे के साथ जो हमने दूसरा लूप लिया था ना, पहला वाला देखिए लूप वाला है, ठीक है। तो इसको आपको ऐसे उतारना है, फिर इन दोनों को ऐसे लेना है और फिर इसे उल्टा बुन लेना है, ठीक है। तो जो चार के छः थे उसके चार के चार हो गए, ठीक है। दो फंदे फिर हमने सीधे बुन लिए, ऊन अपनी तरफ, और देखिए यहाँ पे हम देखिए दो फंदे हैं लूप वाला और ये वाला, इसको एक साथ दोनों को बुनेंगे, एक फिर ये दो फिर ये तीन, तीन हो गया। चौथे में देखिए ये दो फंदे हैं हमारे, ये दो फंदे हैं, इन दोनों का आप एक साथ लीजिए, फिर इसको इस तरह से इसमें लेके फिर उल्टा बुन लीजिए, ठीक है। तो ऐसे ही आपको लास्ट तक बना के इसको कंप्लीट करना है, ठीक है। तो बना लेते हैं इसको। ये देखिए ये हमने रो कंप्लीट कर ली है, छठी सिलाई हमारी कंप्लीट हुई। अब सातवीं सिलाई में देखिए पहला फंदा स्किप करेंगे, एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे और फिर से यही वाली रो रिपीट करेंगे। देखिए ये जिस रो में गया है इसके जस्ट ऊपर, ठीक है, देख सकते हैं आप, ये यहाँ पे जिसमें गया है इसके जस्ट ऊपर, ऊपर वाले में हम इसे इस तरह से फंदे को खींचेंगे, फिर चार फंदे बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार, ठीक है। और फिर इसके बाद वापस से इसी में जिसमें से हमने ये फंदा निकाला था इसी में से हम इस तरह से इसे बना लेंगे, ठीक है। फिर उन आगे दो फंदे उल्टे, एक, दो, फिर उन पीछे। अब देखिए यहाँ पे ये देख लेंगे, अब जिसमें हमने इसको बनाया उसके जस्ट ऊपर इसको थोड़ा सा इस तरह से करके आपको आराम से दिख जाएगा, जस्ट इसके ऊपर यहाँ पर इसमें इसको हम इस तरह से ले लेंगे, ठीक है। फिर इसका चार फंदे हम सीधे बुन लेंगे, एक, दो, तीन और ये चार, ठीक है। फिर इसी में से एक और, ठीक है। ये देखिए ऊन आगे दो फंदे उल्टे, तो ऐसे ही आपको लास्ट तक बना के कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए ये रो कंप्लीट हो गई। फिर से अब जो हमारी सिक्स्थ रो थी वैसे ही हमारी एट्थ रो भी होगी। पहला फंदा तो आपको स्किप करना है, फिर ऊन आगे एक फंदा सीधा, फिर ऊन अपनी तरफ। अब देखिए दो फंदों का, दो फंदों का पहले एक करेंगे, ठीक है, फिर एक और ये दो, दो फंदे बुने। अब देखिए इसको आपको, ये देखिए दो फंदे ना यहाँ पे लूप के साथ, इसको ऐसे उतारेंगे, इसको ऐसे लेंगे और इसे उल्टा बुन लेंगे। ऊन आगे दो फंदे सीधे, एक, दो, ठीक है। फिर ऊन अपनी तरफ, देख सकते हैं यहाँ पे ऑलरेडी दो फंदे हैं, इन दोनों को आपको एक साथ बुन लेना है। तो ये एक हो गया, दो और ये तीन, चौथे फंदे में फिर दो फंदे हैं, तो इन दोनों को वापस से हम इस तरह से लेंगे और इसको ऐसे लेके इसे उल्टा बुन लेंगे। तो ऐसे आपको लास्ट तक बना लेना है। अब देखिए आठ सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। अब फिर यही डिज़ाइन बनेगी, लेकिन ये यहाँ पर बनेगी, जैसे ये बनी ना, देखिए ये, ये डिज़ाइन ये वाली बनी है, अब यहाँ पे भी बनाना तो हमारा पैटर्न चेंज होगा। तो देखिए कैसे पहला फंदा हम स्किप करेंगे, देखिए फिर इसका दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक, दो, ठीक है, दो फंदे सीधे बुनेंगे। अब जो बीच के दो फंदे थे ना दोनों लूप के बीच में, ये उल्टा होगा, एक, दो, ठीक है। फिर इसके बाद चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, ठीक है। फिर उन आगे दो फंदे उल्टे। तो ये आपको टोटल चार सिलाइयाँ बनानी है, ठीक है। तो ये पहली सिलाई है, तो मैं चार सिलाई बना के फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमने चार सिलाइयाँ बना ली, ठीक है। अब इसमें डिज़ाइन कैसे बनेगी, देखिए पहला फंदा तो हम स्किप करेंगे, ये दो फंदे हम सीधा बुनेंगे, एक, दो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखिए देखने की ज़रूरत है, देखिए जो उल्टा बना हुआ है ना, देखिए यहाँ पे उल्टा जो बना हुआ है यहाँ पर, ठीक है, ये इसके नीचे यहाँ पर इस जगह यहाँ पर आपको एक लूप निकालना है, ठीक है? फिर उन आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो। फिर उन पीछे, अब देखिए ये यहाँ पे सीधे इसके नीचे, ये जो उल्टा है ना उसके बीच में, ये जो उल्टा बना हुआ है इसके सेंटर में हम एक फंदा निकालेंगे, फिर चार फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, ठीक है। जब आप फर्स्ट टाइम डिज़ाइन बनाएंगे यहाँ पे तभी आपको काउंट करने की ज़रूरत है, अदरवाइज़ जो आपकी दो फंदे अपने उल्टे बुने ना इसके ठीक बीच में से आपको ये लूप निकालने हैं, ठीक है। अब इसको फिर से इसमें इस तरह से निकाल लेंगे, ठीक है। और फिर इसके बाद ऊन आगे दो फंदा उल्टा, फिर इसका बाद ऊन पीछे, फिर यहाँ पे देखिए एकदम एक दो तीन चार, यहाँ पर इस जगह पे इसके ठीक बीच में यहाँ पे हम ऐसे करेंगे चार फंदे, एक दो तीन और ये चार, ठीक है। फिर वापस से इसी के बीच में यहाँ से एक और, तो ऐसे ही लास्ट तक बना लेंगे हम इसको, ठीक है। तो बना लेते हैं इसको लास्ट तक। ये देखिए रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए लास्ट में हम, तो अब यहाँ पे हमको लूप पहले बनाना है, तो पहले और दूसरे फंदे के बीच में यहाँ पर देखिए इसके बीच में यहाँ पर हम एक फंदा ले लेंगे। आप चाहें तो लास्ट में और स्टार्टिंग में इस रो में स्किप भी कर सकते हैं डिज़ाइन, ठीक है। फिर इसके बाद ये तीन फंदे बुन लेंगे, एक दो तीन, ठीक है। इसके बाद फिर बैक साइड से एक फंदा स्किप करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब इसके बाद जो ये जो दो फंदे हैं ना इसको इस तरह से उतारेंगे, ऐसे लेंगे, ठीक है। और फिर इन दोनों को हम एक साथ उल्टा बुन लेंगे। ऊन आगे दो फंदे सीधे, एक दो, ठीक है। फिर ऊन अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे एक साथ, फिर एक और दो हो गया। अब तीसरे फंदे को लूप के साथ बुनना है आपको, इस तरह से लेंगे और ये इस तरह से, तो ऐसे ही आपको ये पूरी रो बना के कंप्लीट करनी है। देखिए हमारी रो कंप्लीट हो गई। अब हमारी डिज़ाइन की लास्ट रो है। पहला फंदा स्किप कर लेंगे इस तरह से, फिर इसके बाद दो फंदे बुनेंगे, एक दो बुने। अब ये जहाँ हमने ये फंदा निकाला था ना, इसके जस्ट ऊपर, इसके जस्ट ऊपर वाले में हम यहाँ पर इस तरह से एक लूप ले लेंगे, ठीक है। और फिर उन आगे ये दो फंदे उल्टे, दो, फिर उन पीछे। अब देखिए वापस से ये आपको इस तरह से करना है, इसके जस्ट ऊपर वाला फंदा है जिसमें हमने निकाला, इसके जस्ट ऊपर वाले इस स्टिच में हम इस तरह से फंदे को लेके निकाल लेंगे। देखिए चार फंदे बुनेंगे, एक दो तीन और ये चार। चार फंदे बुने, फिर वापस से जिसमें से निकाला था इसी में से हम एक और फंदा इस तरह से निकाल लेंगे, ठीक है। देखिए इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। फिर ऊन आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे। तो ऐसे ही आपको लास्ट तक बनाते हुए जाना है, ठीक है। तो बना लेते हैं। देखिए रो हमारी कंप्लीट हो गई, बस एक सिलाई बची है एक पीछे से। देखिए एक फंदा उतारेंगे, इसको इस तरह से बुनेंगे। तो इसके पहले जब हमने बनाई थी ना रॉन्ग साइड की रो, सेम उसी तरह से बनाना है इसे। और अगर आपने ये डिज़ाइन देख ली तो आपको समझ में आ ही जाएगा कैसे बनाना है। फिर भी मैं थोड़े से आपको फंदे बना के बता देती हूँ, ठीक है। ये देखिए दो फंदों को एक साथ, फिर एक, दो, फिर इन दोनों को आपको ऐसे उतारना है, इसको इस तरह से लेंगे, ये बना लिया, ठीक है। फिर उन आगे दो फंदे सीधे, ठीक है। तो इसी तरह से ये रो बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए डिज़ाइन बन गई है, बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है ये, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है। तो मैंने इसको आपको जानबूझ के डार्क कलर में बताया ताकि आप समझ सकें कि डिज़ाइन डार्क कलर में भी आपको दिख सकती है, ठीक है। तो आपको डिज़ाइन कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा, मेरे बताने का तरीका कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। मुझे आपके कमेंट्स का वेट रहता है। Thanks for watching, bye bye, have a nice day.